हेलो एवरीवन, आज का वीडियो है हमारे baby की डेवलपमेंट पर। कई बार पेरेंट्स इस चीज़ को लेके परेशान रहते हैं कि हमारा baby कब पलटना सीखेगा, कब बैठना, कब चलना और कब बोलना सीखेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस टॉपिक पर अच्छे से एक्सप्लेन करने वाली हूँ और इसे देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके baby का पहला शब्द या पहला वर्ड क्या था। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं, हेल्पफुल लगती हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बना पाएँ। सबसे पहले जानते हैं कि baby रोल ओवर करना या पलटना कब सीखता है। तो देखिए, यूजुअली बच्चे चार से छः महीने की उम्र में रोल ओवर या पलटने लगते हैं और कुछ बच्चे जो हैं हो सकता है इससे पहले भी पलटने लगे या कुछ बच्चे इसके दस से पंद्रह दिन बाद भी पलटने लगते हैं। तो पहली बात तो अपने बच्चे को किसी और बच्चे से कंपेयर नहीं करना है, क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है कि बच्चा प्री मैच्योर होता है या फिर बच्चे का बर्थ टाइम पर जो वेट था वो कम हो सकता है या बच्चा बहुत बीमार हुआ, तो ऐसे में बच्चा हर चीज़ थोड़ा सा लेट कर सकता है। पर हाँ, अगर आपको ऐसा लगे कि baby आपका सेवन मंथ्स का हो गया है और अभी तक रोल ओवर करना नहीं सीखा है, तो ऐसे में अपने डॉक्टर से एक बार आपको ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। मेरी बेटी पीहू को मैंने क्या किया था, साढ़े तीन से चार महीने के आसपास टमी टाइम देना, यानी उसको पेट के बल लिटाना शुरू कर दिया था, जिससे कि हुआ क्या कि उसका जो नेक कंट्रोल है, हेड कंट्रोल है, वो अच्छा हुआ। और इससे मैंने देखा कि पाँच साढ़े पाँच महीने के आसपास मेरी baby रोल ओवर करने लगी थी। तो बच्चे के रोल ओवर करने के बाद नेक्स्ट स्टेज आती है बच्चे का बैठना, और बच्चा जो है बैठना छः से नौ महीने की उम्र में सीख सकता है। तो जैसे मैंने आपको बताया था टमी टाइम, यानी बच्चे को पेट के बल लिटाना, ऐसा करने से होता क्या है, बच्चे की हेड मूवमेंट्स अच्छी होती हैं, बच्चे का हेड कंट्रोल भी अच्छा होता है। तो आपने देखा होगा ना, जब बच्चा छोटा होता है तो बच्चे की जो नेक है वो एकदम ऐसे ऐसे मूव करती रहती है, पर धीरे धीरे करके जैसे बच्चा बड़ा होता रहता है तो बच्चे का जो नेक कंट्रोल है वो अच्छा हो जाता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि मान लीजिए जब बच्चे का बैठने का फेज स्टार्ट हो रहा है तो आप ये ऑब्जर्व करें कि बच्चा क्या नेक कंट्रोल कर पा रहा है। तो आपको लगे कि बच्चा बच्चे से नेक कंट्रोल कर पा रहा है, तो इस टाइम पर आप बच्चे को सपोर्ट के साथ, मतलब पिल्लो के साथ या फिर कुछ और चीज़ें लगाकर जो है बच्चे को सपोर्ट के साथ बैठाना शुरू करें। ऐसा नहीं करना कि बच्चा नेक कंट्रोल नहीं कर पा रहा और एकदम से आपने बहुत जल्दी बच्चे को बैठाना शुरू कर दिया, ये गलती नहीं करनी है। कुछ लोग जो है तीन से चार महीने में बच्चे को बैठाने की कोशिश करने लग जाते हैं। ऐसा करने से बच्चे की जो ये रीढ़ की हड्डी होती है इस पर जोर पड़ता है, बच्चे का पोस्चर ख़राब होता है, तो ऐसा नहीं करना है। छः से नौ महीने की जो एज होती है इसमें बच्चा जो है बैठने लगता है। स्टार्टिंग में बच्चा सपोर्ट के साथ बैठेगा और धीरे धीरे आप देखो कि बच्चा फिर बिना सपोर्ट के भी बैठने लग जाता है। अब बात करते हैं कि बच्चा चलना कब शुरू करता है। तो हर पेरेंट को इस चीज़ का इंतज़ार होता है कि हमारा बच्चा कब चलना स्टार्ट करेगा, कब पहला कदम रखेगा। बच्चे जो है नौ से सोलह महीने की उम्र में जो है चलना शुरू करते हैं। कुछ बच्चे थोड़ा जल्दी सीख जाते हैं चलना और कुछ बच्चे थोड़ा टाइम लेते हैं।
पर चलने से पहले बच्चा जो है पहले थोड़े सपोर्ट के साथ चीज़ें जो पकड़ कर उसको चलेगा, फिर धीरे धीरे करके आप बच्चे का हाथ पकड़ के उसको चलना सिखाइए, बच्चे के सामने कुछ चीज़ें रख दीजिए ताकि वो उसको लेने के लिए जो है फिर चलने की कोशिश करे। तो ऐसे करके धीरे धीरे बच्चा चलना सीखता है। ज़्यादातर बच्चे जो हैं एक साल के आसपास अच्छे से चलने लग जाते हैं। तो ये जो एज है सोलह महीने तक की, अगर इस तक बच्चा चल पा रहा है तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, अगर आपका baby जो है डेढ़ साल के ऊपर का हो गया है पर अभी तक चलना नहीं सीखा है, सपोर्ट के साथ भी नहीं चल पाता है, तो ऐसे केस में आपको अपने एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। बच्चा बोलना कब सीखता है, चलिए वो जान लेते हैं। तो जब बच्चा एक साल का होता है तब वो जो है दो से तीन वर्ड जो है बोलने जाता है, जैसे कि कम या फ़ैन या फिर आजा, ऐसे बोलता है। दो साल के आसपास बच्चा दो वर्ड्स को मिला के बोलने लग जाता है, जैसे बॉल दे दो या पापा कम, ऐसे करके बोलने लग जाता है। फिर जब आपका बच्चा जैसे ही ढाई साल के ऊपर होगा ना, तो आप खुद देखो कि बच्चा जो है कुछ कुछ मतलब तीन तीन वर्ड्स को एक साथ जोड़ के एक सेंटेंस बोलने लग जाता है। तो बहुत सरप्राइज़ होता है एकदम से, पर हाँ अच्छा भी लगता है। जैसे कि आ, मेरी बेटी ने एकदम से ढाई साल के बाद ऐसे बोलना शुरू किया कि पापा बॉल दे दो या कम हेयर, पापा कम हेयर. तो ये जो है एक चेंज है जो आप धीरे धीरे करके बच्चे में देखते रहेंगे। आपके baby ने पहला वर्ड क्या बोला था मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि baby का पहला वर्ड बहुत स्पेशल होता है। मेरी बेटी ने पहला वर्ड बोला था पापा। यहाँ पर मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि कई बार ऐसा होता है कि जो baby है वो बिल्कुल ही कुछ नहीं बोल रहा होता है और आपका baby मान लीजिए डेढ़ से दो साल का हो गया और एक भी शब्द नहीं बोलता है baby, तो ऐसे में आपको ना ज़्यादा देर नहीं करनी चाहिए। अपने baby को एक बार स्पीच थेरेपिस्ट के पास आप ज़रूर लेकर जाएं। तो फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.